दोस्तों, Couples Diy Craft में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको बिना मुर्गी के अंडों से चूजे निकालने वाली मशीन घर पर बनाने की सबसे सरल विधि लेकर आया हूँ, वो भी कम से कम खर्च में। इसे Egg incubator कहा जाता है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेकिन स्टार्ट करने से पहले यदि आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और bell icon for all press करना मत भूलिएगा, ताकि मेरे आने वाले हर नए वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, Egg incubator बनाने के लिए सबसे पहले हमें एक थर्माकोल का बॉक्स लेना है। आप कोई भी बॉक्स ले सकते हैं। इसके बाद एक डिजिटल थर्मोस्टेट की ज़रूरत पड़ेगी हमें। दो बल्ब होल्डर चाहिए होंगे बल्ब फिटिंग के लिए। यहाँ पर मैंने 18 वोल्ट के दो डीसी फ़ैन लिए हैं। ये आपको किसी भी इलेक्ट्रिक शॉप पे मिल जाएंगे। दो दो बल्ब लिए हैं सिक्सटी वॉट ईच का, और एक लिया है मैंने 12 वोल्ट का डीसी ट्रांसफार्मर। इसके साथ हम यहाँ पर एक इलेक्ट्रिसिटी वायर जो कि कनेक्शन के लिए चाहिए होगा, और मैंने कुछ यहाँ पर स्क्रूज लिए हैं ताकि हम सभी की फिटिंग जो है वो इससे कर सकें और मजबूत रहें। और एक लेंगे ये चार्जर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम थर्माकोल बॉक्स के ढक्कन में भीतर की ओर दोनों बल्ब होल्डर का कनेक्शन देंगे और इनको दोनों को भीतर की ओर में इस तरह से फिट कर देना है। दोस्तों, हम इसको बहुत अच्छे से पैच से टाइट करेंगे ताकि ये हमारा कई बार यूज किया जा सके। तो आप देख रहे होंगे किस तरीके से मैंने दो होल किए हैं और दोनों में पैच को लगाया है। दोस्तों, इनको इस तरीके से पैच से फिटिंग करना है, जैसे हम दीवार में फिटिंग करते हैं उसी तरीके से इसको अच्छे मजबूत तरीके से लगाना है, क्योंकि ये जो हमारी प्रक्रिया है एक राउंड पूरा 21 डेज़ का होता है, तो कहीं भी बीच में इसमें कोई रुकावट ना आए, इसलिए इसको अच्छी तरीके से पैच से टाइट करें, बाकायदा अच्छी फिटिंग करें। और इसी तरीके से ये दूसरा जो बल्ब होल्डर है उसको भी हम केबल कनेक्शन के साथ फिटिंग करेंगे और केबल का कनेक्शन जो है वो पीछे की तरफ निकालेंगे। दोस्तों, अब हमारे पास दो 18 वोल्ट का जो डीसी फ़ैन है उनको भी हम दोनों बल्ब होल्डर के पैरेलल दोनों कॉर्नर पर एक एक करके लगा देंगे। आप देख रहे होंगे मैंने दो होल किए हैं, ठीक इसी तरीके से आपको भी बोथ साइड जो बल्ब होल्डर हैं उन दोनों के पैरेलल ऐसे दो दो होल करने हैं और इस पर हम डीसी फ़ैन को लगाएंगे। लेकिन इस फ़ैन को लगाने से पहले आपको ध्यान रखना है कि जो हमारा फ़ैन है वो मूव करते वक्त थर्माकोल से टच नहीं होना चाहिए, इसलिए मैंने इसको थोड़ी सी हाइट पे फिट किया है। और आप भी जब फिट करें तो इसको चेक कर लें, और इसको लगाने के बाद आप ऊपर से भी पैच से अच्छे से टाइट कीजिएगा, और टाइट करने के बाद आप प्लीज़ हाथ से फ़ैन को घुमा के ज़रूर देखें ताकि पता चल जाए कि इसमें कोई रुकावट नहीं आने वाली है।
दोस्तों सेम प्रोसीजर हमें दूसरी तरफ भी करनी है। हम दूसरा डीसी फ़ैन जो है उसे भी बिल्कुल इसी तरीके से यहाँ पर फिट कर देंगे। दोस्तों हम यहाँ पर एक 12 वोल्ट का डीसी ट्रांसफार्मर लगाएंगे और दोनों ही फ़ैन का कनेक्शन इस ट्रांसफार्मर से करेंगे। इस साथ ही हम ह्यूमिडिटी टेम्परेचर मीटर का कनेक्शन भी इस ट्रांसफार्मर से कर देंगे ताकि हम अंदर की ह्यूमिडिटी को मेंटेन कर सकें। तो चलिए हमारा रेडी हो गया है। आप देख सकते हैं ढक्कन में हमने सभी चीज़ों को अच्छे से फिटिंग कर दिया है। अब ऊपर हम डिजिटल थर्मोस्टेट का कनेक्शन देंगे जिससे हम अंदर के टेम्परेचर का पता कर सकेंगे। आपको बताना चाहते हैं दोस्तों, यहाँ पे जो टेम्परेचर है वो 37.5 हमें रखना है। ये आइडियल टेम्परेचर होता है। अगर ये आप टेम्परेचर मेंटेन नहीं करेंगे तो अंडे से चूजे नहीं निकल पाएंगे। तो ये आप इस चीज़ का बहुत ध्यान रखिएगा। तो आप देखिए किस तरीके से मैंने ये जो है कनेक्शन को कर दिया है। और अब मैंने लिया है यहाँ पर एक ही जाली। सर आप ऐसे जाली ले सकते हैं और ये कुछ बीट्स मैंने ली हैं जो आपको इजीली हार्डवेयर शॉप पे मिल जाएंगी। इसको बक्से के साइज में करके हम कटिंग कर लेना है। आप देखिए मैंने कटिंग कर लिया है। अब इस जाली को हम उन बीट्स से फिट करके एक फ्रेम बनाएंगे। दोस्तों ध्यान रखना यहाँ पर जो हम फ्रेम बना रहे हैं ये अच्छा टाइट होना चाहिए ताकि ये अंडे और चूजे का वजन सह सके, इसमें झोल नहीं आना चाहिए दोस्तों। तो आप देख सकते हैं मैंने कितने अच्छे से बनाया। ठीक इसी तरीके से आपको भी इसको रेडी करना है। जब एक बार ये आपका फ्रेम रेडी हो जाएगा तो आप इसको प्लीज़ एक बार नाप करके ज़रूर देख लीजिएगा। यदि कुछ एडजस्टमेंट होता है तो उसे आपको करना पड़ेगा क्योंकि ये टेढ़ा नहीं रखा जा सकता, इसको हमें इक्वली ही रखना है। तो आप देखिए ये मेरा बहुत ही अच्छे से बन चुका है। और अब मैं इस पर अंडे की साइजिंग लूँगा और उसके हिसाब से इसमें खांचे बनाऊँगा। आप देख सकते हैं मैंने पतली वाली बीट्स ली है यहाँ पे और ये मैंने अंडे रख के साइज किया है। आपको भी इसी तरीके से साइज करना है। आप जितना एक एक्यूरेट साइज लेंगे उतने ज़्यादा अंडे आपके एक बार में यहाँ पर बन पाएंगे। तो अब मैं इस तरीके से कर रहा हूँ दोस्तों। और मैंने ये जो साइज़ लिया है इसमें एक रो में सात अंडे आ जाते हैं। इस हिसाब से मेरी टोटल टेन रो यहाँ पे बन जाएंगी और मेरे पास टोटल सत्तर अंडों को रखने की जगह होगी। मतलब मैं एक बार में सत्तर अंडे से चूजे निकाल सकते हैं। यहाँ पे जो बॉक्स लिए हैं दोस्तों, इन्हें हमने पानी भरने के लिए लिए हैं। और इसके बाद देखिए अब ये जो जाली है इसको मैं उनके ऊपर रख दूंगा। दोनों बॉक्स में मुझे पानी भी भरना पड़ेगा। आप दोस्तों पानी भरेंगे तभी ये ह्यूमिडिटी जनरेट होगी, अदरवाइज सिर्फ हीट रहेगी और ये अंडे जो हैं वो ख़राब हो जाएंगे। तो इसलिए इसमें पानी ज़रूर भरना है। आप देख सकते हैं ये जो मैं अभी वायर लटका रहा हूँ ये हमारा ह्यूमिडिटी टेम्परेचर मीटर का ही वायर है जो कि हमारे ह्यूमिडिटी को सेंस करेगा और ये ह्यूमिडिटी सेंसर ही हमें बताएगा कि अंदर का ह्यूमिडिटी सही है या नहीं है। आप दोनों फ़ैन को एक बार फिर से टच करके देख लीजिएगा कि ये चल रहे हैं या नहीं। तो हमारा सब रेडी है। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं।
तो यहाँ पर मैंने ये जो इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन दिया था। अब दोस्तों एक और बहुत महत्वपूर्ण काम है, आपको कुछ होल आपको इसके ढक्कन पे करने पड़ेंगे ताकि एयर सर्कुलेशन बना रहे और टेम्परेचर जो है वो मेंटेन रहे। तो दोस्तों हमारे ये जो होल हैं वो हो गए हैं और आप देख सकते हैं फ़ैन अच्छे से चल रहे हैं और सारा जो कनेक्शन है वो सही तरीके से हो गया है। तो दोस्तों एक बार हम इनको चेक कर लेते हैं कि हमारे दोनों फ़ैन और बल्ब जल रहे हैं या नहीं। इसके साथ ही हम दोनों डिब्बों में पानी भर देंगे। तो यहाँ पे मैंने दोनों डिब्बों में पानी भर दिया है और अब मैंने लिए हैं अंडे। और दोस्तों आपको इस तरीके से ये बनी हुई रो में अपने जितने भी आपके अंडे हैं उनको रख, रख देना है। आप अधिकतम सत्तर अंडे यहाँ पर रख सकते हैं। तो अंडे को रोटेट करने के लिए हम इन अंडों पर मार्किंग करेंगे। इसके हम तीन पोर्शन बनाएंगे। एक पोर्शन में इसे मॉर्निंग का एम लिख देंगे, दूसरे में आफ्टरनून का ए लिखेंगे और तीसरी तरफ नाइट का एन लिख देंगे, सो दैट कि हम इसके इसको अकॉर्डिंगली रोटेट कर सकें। दोस्तों मैंने अभी मॉर्निंग के अंडे रखे हैं, आप देख सकते हैं। इसी तरह आफ्टरनून आने पर हम इसे आफ्टरनून की को फ्रंट पे रख देंगे और नाइट में हम जो नाइट वाला पोर्शन है उसको हम फ्रंट में रख देंगे। और दोस्तों ये प्रक्रिया हमें 21 दिन तक फॉलो करनी है। और इसके बाद हम ये इसका जो ढक्कन है उसे बंद कर देना है दोस्तों। और अब एक और महत्वपूर्ण चीज़ है वो है टेम्परेचर। दोस्तों अभी देखिए मेरा टेम्परेचर जो मीटर है आपको दिखा रहा होगा। तो यहाँ पर हमें जो ह्यूमिडिटी है वो 50 टू 65 के बीच में रखनी है और जो टेम्परेचर है वह 37.5 रखना है। दोस्तों आप देख रहे हैं मेरे मीटर में धीरे धीरे ये जो टेम्परेचर है वह बढ़ रहा है। अभी 31.7 है, इसके साथ ही यह धीरे धीरे बढ़ के 37.5 पर स्थिर हो जाएगा। तो आपको यही टेम्परेचर मेंटेन करना है। आप देख रहे होंगे अभी स्क्रीन पर। तो ये हमारा टेम्परेचर रहेगा। और दोस्तों अंडों को रोटेट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मॉर्निंग में एम को ऊपर रखना है, आफ्टरनून में ए को ऊपर रखना है, तो नाइट में एन को ऊपर रखना बिल्कुल मत भूलिए, क्योंकि यह एक प्रोसेस छोड़ने से आपका ये जो इनक्यूबेटर है वह एक सही से काम नहीं कर पाएगा। तो दोस्तों इसी तरीके से देखिए, जब मैं मॉर्निंग में मैंने एम रखा है, आप इस प्रोसीजर को बिल्कुल फॉलो कीजिए और 21 दिन बाद आप देखेंगे कि आपके बहुत सारे अंडों में से चूजे बाहर आ चुके होंगे। दोस्तों हमें ध्यान रखना है कि नीचे वाले डिब्बों में पानी हमेशा बना रहे, आप समय समय पे पानी डालते रहिएगा। और फिर आप देखेंगे अगर आप ये 21 दिन तक फॉलो करते हैं तो डेफिनेटली आपको एक इसका अच्छा रिजल्ट आपके सामने ज़रूर आएगा। तो दोस्तों चलिए देखते हैं एक बार, मैंने भी 21 दिन तक इसको किया है और आप देखते हैं डे 21 आ चुका है और आपको दिखाते हैं क्या रिजल्ट रहा। आप देखिए मेरे बहुत सारे अंडे में से चूजे आ गए हैं। आपको यहाँ पे छः चूजे देख रहे होंगे जो 21 दिन में आ गए हैं, लेकिन बाकी अंडों का आप ये मत सोचिए दोस्तों कि ये नहीं आए हैं, एक दो दिन में इनमें से भी चूजे बाहर आ जाएंगे। तो आप ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये मेरा जो Egg incubator है ये कैसा लगा, और यदि आप इसे परचेस करना चाहते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट ज़रूर कीजिएगा, हम इसको आपको बनाने के लिए पूरी कोशिश करेंगे। Couples Diy Craft को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और Bell icon प्रेस करना मत भूलना, ताकि हमारे आने वाले सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे। वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।